नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। गुजरात चुनाव 2022 की तैयारियां जोरों पर है और कांग्रेस पार्टी भी अब इस जंग में उतर चुकी है। त्रिकोणीय ये मुकाबला हो चुका है। मल्लिकार्जुन खड़गे अपने युवा नेताओं को जिम्मेदारी देते नजर आ रहे हैं। स्टार प्रचारकों की लिस्ट सामने आई, उस लिस्ट में जिग्नेश मेवानी, kanhaiya kumar, sachin pilot ऐसे कई युवा चेहरों को मौका दिया गया। kanhaiya kumar को किसी सीट से उम्मीदवार के तौर पर नहीं अनाउंस किया गया, लेकिन जिस तरीके से जिग्नेश मेवानी को वडगाम सीट से उतारा गया, हार्दिक पटेल कांग्रेस के साथ नहीं है, तो जो तीनों की जोड़ी थी, अल्पेश ठाकुर की बात करें, उन्होंने बीजेपी का दामन थाम लिया, तो ये बहुत बड़ी चुनौती कांग्रेस पार्टी के लिए है। लेकिन sachin pilot को भी गुजरात चुनाव में स्टार प्रचारक बनाया गया, बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी जा रही है लगातार sachin pilot को। जिस तरीके से sachin pilot के खिलाफ बयानबाजियां तो हो रही हैं, लेकिन उनको जिम्मेदारी भी दी जा रही है लगातार। और सबसे चौंका देने वाली बात यह है कि kanhaiya kumar को भी इस, अ, कह सकते पूरे स्टार प्रचारकों की लिस्ट में टॉप पर रखा गया है। 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट में जगह मिलना बहुत बड़ी बात होती है और kanhaiya kumar इसमें आगे हैं। भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे kanhaiya kumar को लेकर विरोधी खेमा ये निशाना साध रहा है कि भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी के साथ साथ kanhaiya kumar को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि आने वाले वक्त में kanhaiya kumar कांग्रेस का वो हथियार साबित होंगे जैसे बीजेपी में सिंधिया साबित हो रहे हैं, ऐसी तुलना की जा रही है। लेकिन अब जिस तरीके से चुनौतियां होंगी, सामने से उनके ही अपने दोस्त हार्दिक पटेल और ऐसे ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसे युवा नेता होंगे बीजेपी की तरफ से, तो कन्हैया और पायलट के सामने होंगे यहाँ पर तमाम दिग्गज नेता जो बीजेपी के हैं, जिसमें पीएम मोदी और अमित शाह की चर्चा होती है। तो कहाँ पीएम मोदी एकदम बिल्कुल ऊंचाइयों पर इस समय, कहाँ kanhaiya kumar जो ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए मेहनत मशक्कत कर रहे हैं, तो इस बार की जंग बहुत मजेदार होगी। kanhaiya kumar को लगातार अब, अ, कांग्रेस पार्टी जिम्मेदारियां दे रही हैं। आला कमान का ही फैसला है कि 50% युवाओं को कांग्रेस पार्टी में भागीदारी दी जाए, जिम्मेदारी दी जाए। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले वक्त में पूरे प्रकरण पर, पूरे मामले पर क्या फैसला रहता है kanhaiya kumar का, और कन्हैया क्या कांग्रेस पार्टी के साथ ही चलना पसंद करेंगे या हार्दिक पटेल बनेंगे, वो भी आने वाले वक्त में ये बहुत कुछ निर्भर करेगा। 1 और 5 तारीख को दो चरणों में मतदान होंगे गुजरात चुनाव की 182 सीटों पर। पायलट और गहलोत जैसे बड़े दिग्गज नेता राजस्थान के यहाँ पर शिरकत करेंगे। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।